फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ रॉयल डिश शाही टुकड़ा। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही रिच है, साथ ही इसे बनाना बहुत ही आसान है उन चीज़ों से जो इजीली हमारे घर में अवेलेबल है। तो आइए देखते हैं ऐसे टेस्टी शाही टुकड़ा के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। मैंने लिया है दूध आधा लीटर, आधी कटोरी दही है, शक्कर, कुछ ब्रेड की स्लाइस है, किशमिश, काजू, पिस्ता और कुछ बादाम। उसके अलावा रोज़ वाटर है और ये फूड कलर है रेड वाला, आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। सबसे पहले मैं ब्रेड्स के कॉर्नर कटिंग कर ले रही हूँ। ब्रेड को थोड़ा सा हवा में सुखा लेना, उसका मॉइस्चर निकलना चाहिए, निकल जाना चाहिए। ऐसा करने से हमें तलते समय घी कम लगता है। मैंने ब्रेड के स्लाइस कट कर लिए हैं। अब मैं उसको ट्रायंगल शेप में काट रही हूँ, बीच में से काट के। इसी तरीके से मैंने सारे ब्रेड काट लिए हैं। मैंने अभी एक पैन रखा है। पैन में मैं सबसे पहले डाल रही हूँ दूध। ये गाय का दूध है, आप पैकेट का दूध भी इस्तेमाल कर सकते हो। दूध को मैं तब तक पका रही हूँ जब तक कि दूध पक के गाढ़ा ना हो जाए। मैं दूध पकने रख दी हूँ। अब मैं कर रही हूँ चाशनी के लिए तैयारी। सबसे पहले मैंने रखा है एक बर्तन, उसमें मैंने डाला है आधी कटोरी शक्कर। आधी कटोरी शक्कर डाल के इस पानी, इस शक्कर में से थोड़ा सा शक्कर मैंने दूध में भी डाला है ताकि हमारी जो RABRI है वो मीठी बने। मैंने थोड़ा सा शक्कर इसमें डाला है और बाकी पूरी शक्कर मैं चाशनी बनने के लिए रखी हूँ। हमें इसे एक तार की चाशनी बनाना है। चाशनी बन रहा है, हमारा RABRI भी मतलब दूध ऑलमोस्ट पक के वन फोर्थ हो गया है। बस हमारी RABRI बन के तैयार है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ रोज़ वाटर, गुलाब जल एक स्पून डाल के। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बादाम को मैंने एकदम बारीक दरदरा कर लिया है। फिर उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ काजू और पिस्ता। ऐसे करने से RABRI थिक बनती है और टेस्टी भी रहती है। अब हमारी RABRI बन के रेडी है, चाशनी भी बन के रेडी है। मैं इसे चेक कर रही हूँ। इसे चेक करना, हाथ में दबाने से आपके हाथ में एक तार की चाशनी बननी चाहिए। एक तार की चाशनी बन गई है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो तीन पिंच जितना फूड कलर। फूड कलर डाल के मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। एक बार मैं फिर से चेक कर रही हूँ। मैं प्लेट पे डाल रही हूँ, प्लेट पे डाल के देख रही हूँ हमारी एक तार की चाशनी बनी कि नहीं। हमारी एक तार की चाशनी बन गई है। हमारा शाही टुकड़ा के लिए चाशनी बन के रेडी है। अब हम करते हैं आगे का प्रोसीजर। मैंने रखी है लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई में तलने से अच्छा रहता है। उसमें मैंने डाला है आधा कटोरी घी। आप चाहो तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं इसमें ब्रेड की स्लाइस डाल के ऊपर नीचे पलटते हुए गोल्डन brown होते तक इसे फ्राई करूँगी। हमें इन्हें अच्छे से फ्राई करना है। हमें इसे मीडियम हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है, ना ही हाई पे ना ही लो पे। इसे मैं पलटते हुए तब तक फ्राई करूँगी जब तक कि ये गोल्डन brown नहीं हो जाते हैं। एक रिच मुगलई डिश है। आपके घर में कोई बर्थडे है, कोई गेस्ट आ रहा है, तो उसके पहले आप ब्रेड को फ्राई कर लो, RABRI बना लो, चाशनी बना लो और गेस्ट को तुरंत सर्व करो। बहुत ही टेस्टी लगेगा। मार्केट से हम मिठाई खरीदने के बजाय घर में इस तरीके से बनाओ तो हेल्दी तो रहेगा ही, साथ में सबको पसंद भी आएगा।
अब चाशनी में मैं सारे ब्रेड्स को डीप कर रही हूँ। डीप करके इनको मैं निकाल रही हूँ SERVING प्लेट में। हमें ये वाला प्रोसीजर उसी समय करना है जब हम सर्व करने वाले होते हैं। पहले से करके रखेंगे तो हमारा जो शाही टुकड़ा है वो नरम रहेगा। अब मैं सारे ब्रेड को चाशनी में डीप की हूँ। डीप करके इसे मैं कर रही हूँ SERVING प्लेट में। मैंने सारे ब्रेड्स को निकाल लिए हैं। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ rabri. वही rabri जिसको हमने दूध को अच्छे से गाढ़ा पका के किया। मैंने यहाँ पे गाय का दूध का इस्तेमाल किया था, आप चाहो तो पैकेट का दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर rabri डाल रही हूँ। rabri डाल के मैं इसे गार्निश करूँगी कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, गुलाब की पंखुड़ी और चाशनी के साथ। आप भी इसे बनाइए। अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए ज़रूर। अगर आपको ऐसा लगता है इस वीडियो में या किसी में भी कोई इम्प्रूवमेंट चाहिए तो प्लीज़ आप अपने कमेंट्स के द्वारा मुझे बताइए, मैं ज़रूर उसे इम्प्लीमेंट करूँगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.